अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू डियर स्टूडेंट्स मैं सज्जाद हुसैन एक बार फिर से आपकी खिदमत में यहाँ पे आया हूँ। आज हम एक बार फिर से क्लास टेन के political science chapter number five popular struggle and movements को फिर से कंटिन्यू करेंगे। ये चैप्टर लेक्चर नंबर टू है। यहाँ पे आज हम बताएँगे कि डेमोक्रेसी एंड पॉपुलर स्ट्रगल्स ठीक है? जमहूरियत डेमोक्रेसी और पॉपुलर स्ट्रगल्स इन दोनों का क्या कनेक्शन रहता है? These two stories are from different contexts. The movement in Nepal was to establish democracy, while the struggle in Bolivia involved claims on an elected democratic government. इससे पहले हमने दो कहानी पढ़ा, एक तो हमने नेपाल के बारे में पढ़ा, दूसरा हमने बोलीविया के बारे में पढ़ा, ठीक है? नेपाल का जो स्ट्रगल हुआ था वो अपने देश में, नेपाल में किंग को रिमूव करके डेमोक्रेसी को एस्टेब्लिश करने के लिए स्ट्रगल किया, डेमोक्रेसी को कायम करने के लिए किया। लेकिन बोलीविया में जो स्ट्रगल किया वो डेमोक्रेसी को एस्टेब्लिश करने के लिए नहीं, क्योंकि डेमोक्रेसी तो वहाँ पे पहले से था। वो डेमोक्रेसी में ही कुछ गलती हुआ था, डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ में कुछ गलतियाँ हुआ था, उस गलती को सुधारने के लिए वो प्रोटेस्ट बोलीविया में किया गया है। The popular struggle in Bolivia was about one specific policy, while the struggle in Nepal was about the foundations of country's politics. Both the struggles were successful, but their impact was at different levels. अगर हम बोलीविया की बात करेंगे तो बोलीविया का सिर्फ एक ही स्पेसिफिक मसला था, जो था पानी का, ठीक है। बोलीविया में लोगों ने हड़ताल क्यों किया? क्योंकि वहाँ पे पानी को जो है किसी प्राइवेट कंपनी के पास दिया था, जिसकी वजह से लोगों को पानी का दाम और पानी का फ़ी जो है वो महँगा हो रहा था। तो बोलीविया में सिर्फ एक ही मसला था, that is water issue. लेकिन नेपाल में जो है कंट्री में डेमोक्रेसी लाना था मोनार्की को रिमूव करके। तो नेपाल का जो मसला था वो कंट्री की फाउंडेशन पॉलिटिक्स का था, क्योंकि नेपाल का जो प्रोटेस्ट किया गया था वो नेपाल की कंट्री पॉलिटिक्स को बिल्कुल चेंज करना था, एक मोनार्किकल सरकार से डेमोक्रेटिक सरकार बनाना था। इन दोनों में स्ट्रगल्स हमें करने पड़े। अगर हम नेपाल की बात करेंगे तो नेपाल में भी बहुत ज़्यादा स्ट्रगल्स करना पड़ा, बोलीविया में भी बहुत ज़्यादा स्ट्रगल्स करना पड़ा। लेकिन बोलीविया का जो मसला था वो स्पेसिफिक टू वाटर था, लेकिन नेपाल का जो मसला था वो पूरे कंट्री के फाउंडेशनल पॉलिटिक्स का था। लेकिन जो भी हो, इन दोनों का जो है इम्पैक्ट जो है वो डिफरेंट लेवल्स पे समाज में असर जो है वो पड़ता है। Despite this difference, both the stories share some elements which are relevant to the study of the past and future of democracies. Both these are instances of political conflict that lead to popular struggle. In both cases, the struggle involved mass mobilization. लेकिन जो भी हो, इन दोनों मतलब बोलीविया और नेपाल के जो कहानी था इन दोनों कहानी में स्ट्रगल्स भी किया, लेकिन इनका डिफरेंसेस भी बहुत ज़्यादा था, सिमिलैरिटीज़ उतना ज़्यादा नहीं था, इन दोनों में बहुत ज़्यादा अंतर था, लेकिन फिर भी ये दोनों जो है कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी के पास्ट और फ्यूचर से मिलता जुलता है। अगर हम इन दोनों में देखेंगे तो पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट्स काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिलता है, पॉपुलर स्ट्रगल्स हमें देखने को मिलता है। बहुत केसेस में क्या होता है, स्ट्रगल्स में जो है मास मोबिलाइजेशन होता है, लोगों को मोबिलाइज़ करना पड़ता है, लोगों को मनाना पड़ता है और लोग जो है काफ़ी अवेयर हो जाते हैं और अपने राइट्स को लेकर लोग जब अवेयर होते हैं तभी जाके लोग जो है आवाज़ उठाता है। तो ये दोनों चीज़ नेपाल और बोलीविया दोनों में हमें देखने को मिलता है। Public demonstration of mass support clinched the dispute. Finally, both instances involved critical role of political organization. If you recall the first chapter of class 9th textbook, this is how democracy has evolved all over the world. We can therefore draw a few conclusions from this example. अगर आपको याद है क्लास नाइन्थ में जो हमने Political Science के चैप्टर नंबर वन पढ़ा था, why democracy, what is democracy या democratic in the democracy in the contemporary world, तो उसमें क्या होता है, हमने देखा कि नाइनटीन फोर्टीज़ में इस कंट्री में डेमोक्रेसी आया, फिफ्टीज़ में यहाँ आया, सिक्सटीज़ में यहाँ पे डेमोक्रेसी आया, पोलैंड में ये हुआ, चिली में ये हुआ, ठीक है, तो इंग्लैंड में ये हुआ, न्यूजीलैंड में ये हुआ। तो ये सारी चीज़ें जो है हमने क्लास नाइन के chapter number one physic Political Science के चैप्टर में बुक में हमने पढ़ा था। तो इन सारे चीज़ों से कुछ कंक्लूजन्स हमें निकल जाते हैं जिसके बारे में हम बात यहाँ पे करेंगे। सबसे पहला चीज़ इन सारे चीज़ों से हमें क्या देखने को मिलता है, Democracy evolves through popular struggles. It is possible that some significant decisions may take place through consensus and may not involve any conflict at all. But that would be an exception. Defining moments of democracies usually involve conflict between those groups who have exercised power and those who aspire for a share in power. Uh, these moments come when the country is going through transition to democracy, expansion of democracy or deepening of democracy. ठीक है, तो यहाँ पे ये चीज़ कहता है कि डेमोक्रेसी जो है वो डेमोक्रेसी हो या ना हो, उसमें या किसी भी कंट्री में पॉपुलर स्ट्रगल्स वो तो हमेशा जारी रहता है। पॉपुलर स्ट्रगल्स में दो चीज़ लोगों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होते हैं, डिस्प्यूट या लड़ाई झगड़े होते हैं। एक वो होता है जिनके हाथ में पावर होता है और दूसरा वो होता है जिनके हाथ में पावर नहीं होता है, लेकिन वो पावर में क्या करता है, पावर शेयरिंग में हिस्सा लेना चाहता है। तो इन दोनों के बीच में डेमोक्रेसीज झगड़े काफ़ी हो जाते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो सारे मूवमेंट्स हैं, बोलीविया का जो मूवमेंट है, नेपाल का जो मोनार्किकल मूवमेंट है या किसी और कंट्री का जो मूवमेंट है, ये सारे मूवमेंट जो है दो चीज़ों के इर्द गिर्द घूमता है। या तो इन सारे कंट्रीज़ में जहाँ पे डेमोक्रेसी पहले से नहीं था, या जहाँ पे पहले से था लेकिन डेमोक्रेसी काम अच्छे से नहीं कर रहा है, या जहाँ पे मोनार्की था उसको रिमूव करके डेमोक्रेसी लाना था, इन सारे कंट्रीज़ में हमें ये देखने को मिलता है कि या तो उस कंट्री में ट्रांजिशन टू डेमोक्रेसी होता है, किसी भी कंट्री में जहाँ पे हड़ताल होता है, ट्रांजिशन टू डेमोक्रेसी मतलब पहले मोनार्की था फिर डेमोक्रेसी बन जाता है, या तो उसमें एक्सपेंशन ऑफ डेमोक्रेसी होता है, डेमोक्रेसी सही से वहाँ पे एक्सपेंड नहीं हो चुका होता है तो धीरे धीरे लोग डेमोक्रेसी को एक्सपेंड करने की कोशिश करता है, या तो डीपनिंग ऑफ डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी को डीप और गहराई के साथ चलाने की लोग काफ़ी ज़्यादा कोशिश करते हैं और इन्हीं डिमांड्स को लेकर लोग जो है क्या करता है, प्रोटेस्ट मूवमेंट्स करता है। दूसरा कंक्लूजन हमें इन सारे कहानियों से ये देखने को मिलता है कि democratic conflict is resolved through mass mobilisation. Democratic conflict को हम हल कर सकता है लोगों को, लोगों की मोबिलाइजेशन के ज़रिए। जब लोग मान जाएंगे, जब लोग जो है क्या होगा, तैयार हो जाएंगे, तब जाके हम डेमोक्रेटिक क्या किसको, डिस्प्यूट को हम हल कर सकता है। Sometimes, sometimes it is possible that the conflict is resolved by using the existing institution like the parliament or the judiciary. But when there is a deep dispute, very often this institution themselves get involved in the dispute. कभी-कभी आमतौर पर जो किसी भी देश में जब छोटे-मोटे डिस्प्यूट होता है तो उसको पार्लियामेंट और उसको सुप्रीम कोर्ट, जिसको हम जुडिशरी कहते हैं, वो हल कर देते हैं। लेकिन कुछ डिस्प्यूट ऐसे होते हैं जिनको सुप्रीम कोर्ट और जुडिशरी भी हल नहीं कर सकते हैं, पार्लियामेंट भी हल नहीं कर सकते हैं। और कुछ डिस्प्यूट्स तो ऐसे और इतने ख़तरे होते हैं कि सुप्रीम कोर्ट या जो जुडिशरी और जो आ, पार्लियामेंट होते हैं उसको भी पॉलिटिसाइज करके उनको भी करप्ट बना देता है। इसके बाद the resolution has to come from outside from the people. असल में कभी-कभी डिस्प्यूट को हल करने के लिए पार्लियामेंट और जुडिशरी जो है वो अच्छा काम करता है, कोर्ट और जो पुलिस स्टेशन होता है, जो जुडिशरी होता है, पार्लियामेंट होता है। लेकिन कभी-कभी डिस्प्यूट को हल करने के लिए जुडिशरी और पार्लियामेंट भी कुछ भी नहीं कर सकता है। लेकिन उसका जो लास्ट सॉल्यूशन होता है वो लोगों के पास होता है। जब लोग चाहते हैं कि डिस्प्यूट ख़त्म हो, रेजोल्यूशन हो, तब जाके उस कंट्री में डिस्प्यूट ख़त्म होकर शांति हो सकता है। These conflicts and mobilizations are based on new political organizations. True, there is an element of spontaneity in all such historic movements, but the spontaneous public participation becomes effective with the help of organized politics. There can be many agencies of organized politics. This include political parties, pressure groups and movement groups.
जब लोग किसी भी कंट्री में, चाहे वो कंट्री डेमोक्रेसी हो या नॉन डेमोक्रेसी हो, जब लोग किसी भी कंट्री में जुलूस करने की कोशिश करते हैं, जब लोग किसी भी कंट्री में इनकलाब लाने की कोशिश करते हैं, तो उसमें लोग जो है समाज में काफ़ी ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट और डिस्प्यूट पैदा करते हैं। लेकिन कुछ डिस्प्यूट तो पार्लियामेंट और जुडिशरी हल कर सकते हैं, लेकिन कुछ डिस्प्यूट को सिर्फ लोग ही हल कर सकता है। तो इसी सिलसिले में इस चैप्टर को हम आगे बढ़ाते हुए लोगों के साथ साथ यहाँ पे हड़ताल और डेमोक्रेटिक और नॉन डेमोक्रेटिक चीज़ों में जो बहुत बड़ा रोल रहता है लोगों के अलावा वो पॉलिटिकल पार्टी का। सियासी पार्टी जो है वो सियासत में काफ़ी ज़्यादा रोल करता है। प्रेशर ग्रुप्स जो प्रेशर में आकर काम करता है और जो गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर डालने की कोशिश करता है, और movement ग्रुप्स। तो इसीलिए हम मुफस्सल तरीके से पढ़ेंगे कि पॉलिटिकल पार्टीज़ क्या होता है, प्रेशर ग्रुप्स क्या होता है और movement ग्रुप्स क्या होता है। मोबिलाइजेशन एंड ऑर्गेनाइजेशंस, यहाँ पे हम देखेंगे कि किस टाइप, किस तरीके से लोगों को मोबिलाइज़ किया जाता है, लोगों को मनाया जाता है और ऑर्गेनाइजेशंस का क्या काम रहता है। Let us go back to our two examples and look at the organizations that make this struggle successfully. चलो हम फिर से नेपाल और बोलीविया के सामने वापस जाता है, जिन्होंने नेपाल में एसपीए ने काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुली काम किया और बोलीविया ने एक जो ऑर्गेनाइजेशन था उसने भी काम किया। इन दोनों के बारे में हम पढ़ेंगे जिनके बाद जिनके सामने क्या हुआ, स्ट्रगल्स जो है वो सक्सेसफुल हुआ। We noted that the call for indefinite strike was given by SPA or the Seven Party Alliance in Nepal. This alliance included some big parties that had some members in the parliament. But the SPA was not the only organization behind this mass upsurge. The protest was joined by the Nepalese Communist Party, Maoist, which did not believe in parliamentary democracy. And this uh, uh, party was involved in an armed struggle against Nepali government and had established its control over large parts of Nepal. अगर हम नेपाल की बात करेंगे तो नेपाल में एक क्या था, सेवन पार्टी अलायंस, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में एसपीए कहते थे। इसने क्या किया, काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट और मेहनत करके नेपाल में डेमोक्रेटिक सिस्टम एस्टेब्लिश किया। लेकिन क्या आपको लगता है कि ये पार्टी अकेला था? नहीं, इस पार्टी में जो है कुछ जो एसपीए था उसके साथ कुछ बिग पार्टीज़ का कनेक्शन उस टाइम पे था और उन बिग पार्टीज़ में से कुछ मेंबर्स नेपाल के पार्लियामेंट में काम करते थे। ठीक है, तो इसी तरीके से नेपाल के पार्लियामेंट और जो उसमें जो काम करते थे उस वो कुछ लोग ऐसे थे जो एसपीए से सेवन पार्टी अलायंस से कनेक्टेड था। तो उन पॉलिटिशियंस जो नेपाल के पार्लियामेंट में काम करते थे वो पॉलिटिशियंस और जो एसपीए के मेंबर्स थे सब मिलकर नेपाल में क्या किया, एक ऑर्गेनाइजेशन हड़ताल की सूरत में वो करने लगे, ठीक है। तो इसी प्रोटेस्ट को अभी सिर्फ एसपीए ने नहीं बल्कि नेपालीज कम्युनिस्ट पार्टी, जिसको हम माओइस्ट कहते हैं, जो नेपाल में एक पार्टी है जो बाद में वो मिलिटेंसी की तरफ जाते हैं, इस पार्टी ने भी नेपाल में किसका साथ दिया? एसपीए का साथ दिया और किंग के ख़िलाफ़ जाने में ये दोनों कामयाब रहा। लेकिन यहाँ पे एक इख्तिलाफ़ वाली बात यह है कि एसपीए जो सेवन पार्टी अलायंस था वो नेपाल में डेमोक्रेसी को एस्टेब्लिश करना चाहता था और एस्टेब्लिश करने के बाद नेपाल में पार्लियामेंट्री सिस्टम बनाना चाहता था, लेकिन उसकी सपोर्ट में जो माओइस्ट पार्टी था वो सिर्फ किंग को रिमूव करना चाहता था उस तख्त से। लेकिन जो माओइस्ट पार्टी है वो कम्युनिस्ट था, वो डेमोक्रेसी के ख़िलाफ़ था, वो किसी भी टाइप के पार्लियामेंट को पसंद नहीं करता था। तो इसने एसपीए की मदद क्यों किया माओइस्ट ने? जब माओइस्ट डेमोक्रेसी नहीं चाहता था तो इसने एसपीए के मतलब एसपीए का मदद करके किंग को रिमूव क्यों किया? क्योंकि इसको किंग से दुश्मनी था और ये किंग को रखना नहीं चाहता था। ना ये कि ये इसका मतलब ये नहीं कि जो माओइस्ट पार्टी था वो डेमोक्रेसी चाहता था, ना डेमोक्रेसी तो वो दूसरा वाला चाहता था जो एसपीए है, सेवन पार्टी अलायंस। माओइस्ट सिर्फ इतना चाहता था किंग कि किंग वहाँ से हट जाए। लेकिन लास्ट लास्ट में जब नेपाली गवर्नमेंट बना, जब डेमोक्रेसी आया, तो आज भी अगर हम नेपाल में देखेंगे तो माओइस्ट जो है वो मिलिटेंट के हिसाब से काम करता है, क्योंकि माओइस्ट एक ऐसा पार्टी है नेपाल में जो चाइना में भी है, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, जो किसी भी तरीके से डेमोक्रेसी और पार्लियामेंट्री सिस्टम को पसंद नहीं करते हैं। The struggle involved many organizations other than political parties. All the major labor union and their federation joined the movement. Many other orga- organizations like the organizations of the indigenous people, teachers, lawyers, human rights groups extended support to the movement. Nepal में इनकलाब लाने के लिए न सिर्फ एसपीए, न सिर्फ माओइस्ट जो नेपाली कम्युनिस्ट पार्टी जो बाद में डेमोक्रेसी के ख़िलाफ़ गया, पहले किंग के ख़िलाफ़ था, ठीक है, तो न सिर्फ ये दोनों बल्कि इनके बग़ैर भी लेबर यूनियंस, टीचर यूनियंस, ठीक है, ह्यूमन राइट्स ग्रुप्स, पीपल्स, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस ने नेपाल में क्या किया, डेमोक्रेसी रिस्टोर करने में काफ़ी ज़्यादा रोल प्ले किया। इसके बाद इसके बाद हमें यहाँ पे ये देखने को मिलता है कि अब हम अगर बोलीविया की बात करेंगे तो the protest against water privatization in Bolivia was not led by any political party. हमने पहले यहाँ पे बोलीविया के बारे में बात किया था, तो बोलीविया में जो वाटर मसला था, पानी का मसला था, उसको किसी सियासी पार्टी ने नहीं किया था, क्योंकि नेपाल में किसने किया, एक सियासी पार्टी ने किया। यहाँ पे बोलीविया में वाटर का मसला जो है वो कैसा हुआ था, उसके पीछे किसी भी सियासी पार्टी का हाथ नहीं था। It was led by an organization called FEDECOR.
This organization comprised local professionals including engineers and environmentalists. They were supported by a federation of farmers who relied on irrigation, the Confederation of Factory Workers Union, middle class students from the University of Cochabamba, and the city's growing population of homeless street children. The movement was supported by the Socialist Party. In 2006, this party came to power in Bolivia. अब जो बोलीविया में जो पानी के लिए जो लोग लड़ते थे उसके पीछे किसी भी टाइप का पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन का उतना ज़्यादा हाथ नहीं था। तो जिस तरीके से एसपीए और नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी ने नेपाल से किंग को रिमूव कर कर दिया और डेमोक्रेसी इस्टेब्लिश किया, इसी तरीके से यहाँ पे, कहाँ पे? बोलीविया में जो पानी को प्राइवेटाइज़ किया था, किसी प्राइवेट कंपनी ने पानी को ख़रीद लिया था, उसके ख़िलाफ़ हड़ताल करने में यहाँ पे एक ऑर्गेनाइजेशन ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया वहाँ पे एसपीए की तरह, ठीक है। तो इस ऑर्गेनाइजेशन का नाम फेडेकोर था, F E D E C O R फेडेकोर। इस ऑर्गेनाइजेशन में जो है ये एक बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन था, यहाँ पे इन्वायरमेंटलिस्ट भी थे, इंजीनियर्स भी थे, डॉक्टर्स भी थे, टीचर्स भी थे, फार्मर्स भी थे, मिडिल क्लास भी थे, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स भी थे और बहुत सारे लोग ऐसे थे जो गलियों में बैठने वाले बच्चे भी थे। तो ये ऑर्गेनाइजेशन जो एक सिविल सोसाइटी था, जो एक एनजीओ था, ये ऑर्गेनाइजेशन नेपाल बोलीविया के सारे लोगों के लिए था और इस ऑर्गेनाइजेशन ने क्या किया, बोलीविया में पानी के हक़ के लिए लोगों के लिए लड़ा, ठीक है। और इस movement को सपोर्ट किया साथ साथ में जो बोलीविया का सोशलिस्ट पार्टी है उसने, ठीक है। तो 2006 में क्या हो जाता है, इसी ऑर्गेनाइजेशन को सपोर्ट करने की वजह से यही सोशलिस्ट पार्टी जो है वो हुकूमत में जीत जाते हैं, क्योंकि इसने क्या किया था, बोलीविया में पानी के मसले को सपोर्ट किया था और लोगों की मदद किया था। तो बाद में सोशलिस्ट पार्टी, यही सोशलिस्ट पार्टी जिसने लोगों की मदद किया था और पानी को प्राइवेटाइजेशन से आज़ाद करके सस्ते दामों में लोगों को दिया, उसी वजह से जब ऑर्गेनाइजेशन की मदद किया तो इस सोशलिस्ट पार्टी को क्या हुआ, लोगों ने वोट देकर 2006 में ये पार्टी हुकूमत में आ जाता है। कहाँ पे? बोलीविया में। From both this example, we can see that in a democracy, several different kinds of organization work behind any big struggle. इन दोनों मसाइल को देखकर हम एक तो नेपाल के उस मसले को देखकर, दूसरा बोलीविया के मसले को देखकर हम ये बता सकता है कि किसी भी देश में, किसी भी गांव में, किसी भी शहर में जब लोग प्रोटेस्ट करते हैं तो उसके पीछे न सिर्फ सियासी, न सिर्फ लोगों का ताकत, बल्कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन या किसी भी सिविल सोसाइटी का हाथ पक्का होता है। The organizations plays The organization plays their roles in two ways. ये जो ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं जो लोगों के राइट्स के लिए लड़ता है वो दो तरीके से काम करता है। One obvious way of influencing the decision in a democracy is direct participation in the competitive politics. This is done by the creating parties, contesting elections and forming government. But every citizen does not participate so directly. They may not have the desire, the need or skill to take participate in direct political activity other than voting. In organisations का काम करने का तरीक़ा दो होता है। एक ये होता है कि डायरेक्ट ये ऑर्गेनाइजेशंस पहले एक ऑर्गेनाइजेशन होता है जो समाज के फ़ायदे के लिए काम करता है, बाद में क्या होता है यही ऑर्गेनाइजेशन पॉलिटिकल पार्टी बन जाता है। पार्टी बनने के बाद ये इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता है, इलेक्शन फिर जीत जाते हैं, जीतने के बाद ये हुकूमत करता है। लेकिन कुछ लोगों का जो है ये शौक़ नहीं होता है कि वो सियासत में जाकर काम करे। तो एक तरीक़ा ये हुआ कि ऑर्गेनाइजेशंस क्या करता है, पहले लोगों के वेलफेयर के लिए काम करता है, लेकिन लास्ट में वो सियासी पार्टी बनकर समाज में हुकूमत कर करके लोगों की खिदमत करना चाहता है। लेकिन there are many indirect ways in which people can get government to listen to their demand or their points of view. They could do so by forming an or any organization or undertaking activities to promote their interest or their viewpoints. लेकिन इसके अलावा भी कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सरकार में जाना पसंद नहीं करते हैं, जो सियासी पार्टी बनाना पसंद नहीं करते हैं, तो वो क्या करता है, अपने डिमांड्स को लोगों के गवर्नमेंट के सामने रखने के लिए वो क्या करता है, ऑर्गेनाइजेशंस और दूसरे एक्टिविटीज़ के ज़रिए, हड़ताल वड़ताल के ज़रिए वो सरकार के सामने अपने डिमांड्स को रखता है। This are called interest groups and or pressure groups. Sometimes people decide to act together without forming organization. ठीक है, तो इन्हीं ग्रुप्स को, जो ग्रुप्स पब्लिक के लिए, जो ऑर्गेनाइजेशन, जैसे यहाँ पे फेडाकोर के बारे में हमने बात किया, जो ऑर्गेनाइजेशन लोगों के भलाई के लिए बनाया हुआ था उसको हम कहते हैं इंटरेस्ट ग्रुप और प्रेशर ग्रुप। ठीक है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे फेडाकोर था। फेडाकोर किस लिए बना था? लोगों की भलाई के लिए। इसने क्या किया, पानी का जो मसला था उसमें लोगों की मदद किया। फेडाकोर जो है उसका कोई सियासी मकसद नहीं था जो बोलीविया में था। तो फेडाकोर को हम कहेंगे इंटरेस्ट ग्रुप, क्योंकि ये लोगों के इंटरेस्ट के लिए बनाया हुआ है। तो ये प्रेशर ग्रुप कब बन जाते हैं, जब ये लोगों के सॉरी इंटरेस्ट लोगों के इंटरेस्ट के लिए कोई भी ऑर्गेनाइजेशन पहले बन जाता है तो हम उसको कहते हैं इंटरेस्ट ग्रुप। फॉर एग्जांपल हमने एक स्टूडेंट यूनियन बनाया स्टूडेंट के फ़ायदे के लिए, तो उसको हम कहेंगे इंटरेस्ट ग्रुप, because इसको बनाया है स्टूडेंट के इंटरेस्ट के लिए। लेकिन जिस दिन स्टूडेंट पे कोई मुसीबत आ जाता है, स्टूडेंट्स का कोई डिमांड होता है, तो उस दिन ये ग्रुप जाकर क्या करता है, सरकार के ऊपर प्रेशर डालता है, हमारा डिमांड पूरा क्यों नहीं कर रहा है। उसी दिन क्या हो जाता है, ये इंटरेस्ट ग्रुप जो है प्रेशर ग्रुप में चेंज हो जाता है। तो इंटरेस्ट ग्रुप और प्रेशर ग्रुप कोई अलग नहीं है, यही इंटरेस्ट ग्रुप पहले इंटरेस्ट ग्रुप होता है, फिर बाद में ये प्रेशर ग्रुप बन जाते हैं जब ये सरकार पे प्रेशर डालना शुरू कर देता है।
लेकिन कभी कभी कुछ लोग या कुछ चीज़ें ऐसे होते हैं जहाँ पे ना तो प्रेशर ग्रुप होता है, ना तो इंटरेस्ट ग्रुप होता है। सडनली जब कोई गलत काम होता है तो ऑर्गेनाइजेशन के बगैर भी लोग हड़ताल या जुलूस कर सकता है। तो आज हम इसी पे रखते हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में प्रेशर ग्रुप और movement ग्रुप हम पढ़ेंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।